हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ एक हेल्दी ब्रेकफास्ट की रेसिपी शेयर करूंगी, जो कि छोटे से बड़े इसे सभी कोई पसंद से खाएंगे। तो इसे बना के ज़रूर ट्राई करके देखें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। और अगर आप नए हैं मेरी चैनल पे तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। ये ब्रेकफास्ट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बोनलेस चिकन लिया है, जिसे छोटा-छोटा पीस करके कट कर लिया है। फिर इसे इसमें हाफ टी स्पून इक्वल क्वांटिटी में अदरक लहसुन का paste, half teaspoon salt, half teaspoon काली मिर्च पाउडर डाल के इसे आप अच्छे से मिक्स करके मैरिनेट करके पंद्रह मिनट रख दें। Omelette बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार एग लिया है, बारीक कटी हुई हरी धनिया लिया है, बारीक कटी हुई कैप्सिकम, एक बारीक कटी हुई प्याज और एक टोमेटो जिसे बारीक कट कर लिया है। फिर इस अंडे में हाफ टी स्पून सॉल्ट, कटी हुई प्याज, कटी हुई कैप्सिकम, टोमेटो और हरी धनिया और हरी मिर्च कटी हुई डाल के इसे अच्छे से मिक्स करें। एक पैन में मैंने थोड़ा सा ऑयल ले लिया है। ऑयल जब गर्म हो जाए फिर इसमें मैरिनेट किया हुआ चिकन के पीसेस डाल दें और इसे थोड़ा देर फ्राई करें। मीडियम फ्लेम में इसे थोड़ा देर फ्राई करने के बाद फिर इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दे और लीड लगा के इसे थोड़ा देर पकने के लिए छोड़ दे। लो फ्लेम में इसे आप पकने के लिए गैस पे रख दे। दस मिनट के बाद लीड को ओपन कर ले और ये देखिए चिकन सॉफ्ट हो चुका है। इसे फिर थोड़ा देर फ्राई कर ले।
ये चिकन बन के रेडी है। अब हम लोग Omelette बनाना शुरू करेंगे। एक पैन में थोड़ा सा ऑयल मैंने यहाँ पे गरम होने के लिए रख दिया है। फिर इसमें Omelette का बैटर इसमें डाल दिया है। इसे अच्छे से स्प्रेड कर ले। फिर इसमें चिकन के पीसेस धीरे-धीरे ऐड कर दे। सारे चिकन के पीसेस को मैंने इधर ऐड कर दिया इसमें। फिर इसको लीड लगा के सिम पे आप थोड़ा देर पकने के लिए छोड़ दे। थोड़े देर बाद इसे चेक कर ले। ये जब हो जाए, एक तरफ ये देखिए पक चुका है। फिर ऊपर से एक प्लेट डाल के Omelette को दूसरी ओर टर्न करें। मैंने इसे प्लेट में टर्न कर लिया है। फिर से इसे पैन पे दूसरी ओर पकने के लिए डाल दे और लीड लगा के तीन से चार मिनट सिम पे इसे पकने के लिए छोड़ दें। थोड़ी देर बाद लीड को ओपन कर ले। ये देखिए Omelette बन के रेडी है। फिर आप गैस बंद कर दे और इसे किसी प्लेट में निकाल ले। ये हमारा Chicken Omelette बन के रेडी है। गर्मा गर्म आप इसे सर्व करें। मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। Thank you viewers for watching my channel.